हेलो गाइज, आपके अपने चैनल Share Market Stalker में आपका स्वागत है। सो गाइज, आप Telegram चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं, इसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिलेगा। वहां पर क्लिक करके चैनल को ज्वाइन करके जो भी आपकी क्वेरी हो डायरेक्टली मुझसे पूछ सकते हैं। सो गाइज, इस वीडियो में बात करेंगे GTL Infrastructure लिमिटेड। आज की कंडीशन की बात करें तो अपर सर्किट पे टोटली टोटली लॉक है। एक रुपये नब्बे पैसे पर आज जो कि बिल्कुल भी इसमें फ्लक्चुएशन नहीं मिला। क्वांटिटी की बात करें तो करीब करीब तीन करोड़ क्वांटिटी बाय करने के लिए लगी हुई है अपर सर्किट पे एंड बिल्कुल भी फ्लक्चुएशन नहीं देखने को मिल रहा है। अगर बात करें बीएसई की तो वहां पर भी टोटली लो को हो चुका है। ऑफ कोर्स गाइज, यहाँ अगर, अ, एनएसई और बीएसई का कंपैरिजन करें तो काफी प्राइस डिफरेंस यहाँ पर मौजूद है। पहले भी मैंने बोला था, दोबारा भी बोल रहा हूं, एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी आप मिस कर रहे हैं। एक ब्रेकिंग न्यूज भी अनाउंस हुई है, वो क्या है वो भी देखेंगे। तो गाइस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें, तो आज एक लेटेस्ट अपडेट न्यूज मिस कर जाएंगे। तो आज के हाई की बात करें, लो की बात करें या फिर ओपन की बात करें, एक रुपये नब्बे पैसे पर बिल्कुल जमा हुआ है। एंड अगर बात करें अपर सर्किट पे तो गाइस क्वांटिटी जो कि तीन करोड़ के आसपास लगी हुई है। मैक्सिमम की बात करें तो मैक्सिमम ऑफ कोर्स गाइस सौ रुपए के आसपास का शेयर हुआ करता था जैन दो हज़ार आठ में, और अभी जो कि बिल्कुल भी फ्लक्चुएशन नहीं मिल रहा है। मैं खुद की बात करूं तो ऑफ कोर्स मेरे पास भी काफी अच्छी खासी बल्क में क्वांटिटी पड़ी हुई है एंड बिल्कुल भी तैयार नहीं हूं मैं, उसको एक परसेंट क्वांटिटी भी निकालने के लिए तैयार नहीं हूं, क्योंकि मेरे को एक अच्छा खासा प्रॉफिट ऑफ कोर्स इसमें चाहिए एंड एवरी डिप मैं इसमें बाइंग करने के लिए तैयार बैठा हुआ हूं। एंड अगर बात करें इसके एनालिसिस की तो यहां पर आज के वॉल्यूम ट्रेड की बात करें तो करीब करीब सवा करोड़ के आसपास वॉल्यूम जो कि एनएसई पे ट्रेड हुआ है। बीएसई की बात करें तो बीएसई पर भी एक जो कि अच्छा खासा करीब करीब चार करोड़ बारह लाख क्वांटिटी, क्वांटिटी के आसपास वॉल्यूम ट्रेड हुआ है। नो डाउट की मॉर्निंग में एक अच्छी खासी फ्लक्चुएशन देखने को मिल रही थी बीएसई पे, बट बिल्कुल फ्रीज हो चुका है बीएसई पर भी। छह पैसे का डिफरेंस यहां पर बीएसई और एनएसई में नजर आ रहा है। एंड शॉर्ट एनालिसिस की बात करें तो पांच स्ट्रेंथ है, सात वीकनेस है, चार अपॉर्चुनिटीज हैं, जीरो थ्रेट इसमें नजर आ रहा है। फेस वैल्यू की बात करें तो दस रुपए इसकी फेस वैल्यू मार्केट में मौजूद है। एंड अपार्ट फ्रॉम दैट अगर बात करें यहां पर सेंटिमेंट की, तो सेंटिमेंट तो मैं तो ये कहूंगा कि इस प्राइस लेवल पर भी आप बाय कर सकते हैं। 83% बाय का, 7% सेल एंड 10% होल्ड करने का सेंटिमेंट इसमें नजर आ रहा है। एंड अपार्ट फ्रॉम दैट अगर बात करें यहां पर इसके फाइनेंशियल की, तो फाइनेंशियल इसका काफी बेहतरीन अभी है। इवन जो रेवेन्यू है इसने काफी मेंटेन किया हुआ है साढ़े तीन सौ करोड़ का। तो गाइज ऑफ कोर्स यहां पर रेवेन्यू मेंटेन है तो आने वाले टाइम में बिजनेस इंक्रीज होगा, तो ऑफ कोर्स प्रॉफिट भी एक अच्छा खासा आने वाला है। एंड नेट प्रॉफिट की बात करें तो गाइज नो डाउट की कंपनी अभी भी लॉस में है। दो सौ सात करोड़ का यहां पर लॉस शो किया था सितंबर ट्वेंटी ट्वेंटी वन में। ईपीएस की बात करें तो ईपीएस की सिचुएशन भी सेम है जो नेट प्रॉफिट की है।
एंड अपार्ट फ्रॉम that अगर बात करें यहाँ पर होल्डिंग की, तो गाइज नो डाउट कि इसमें बड़े इन्वेस्टर्स ऑलरेडी मौजूद हैं। पौने साठ परसेंट के आसपास पास यहाँ पर डोमेस्टिक इन्वेस्टर्स की होल्डिंग है। अगर बात करें फॉरेन इन्वेस्टर्स की 1.9% होल्डिंग है। एंड बात करें प्रोमोटर की तो यहाँ पर 3.33% की होल्डिंग है। नो डाउट कि हर दो क्वार्टर में प्रोमोटर अपनी होल्डिंग को डिक्रीज कर रहा है। ये चीजें ऑफ कोर्स। एंड, uh, प्लेज की बात करें तो 100% प्लेज पे हैं जो भी परसेंटेज प्रोमोटर के पास है। And apart from that others की बात करें 0.01% के साथ अदर्स की एंट्री भी मौजूद है। एंड इसके अलावा अगर बात करें पब्लिक होल्डिंग की तो 35.05% यहाँ पर पब्लिक होल्डिंग भी है। एंड फॉरेन इन्वेस्टर्स की बात करें तो होल्डिंग को यहाँ पर इंक्रीज किया गया है सितंबर क्वार्टर में। डीआईआई की बात करें तो डीआईआई की होल्डिंग को डिक्रीज किया गया है। एंड पब्लिक की बात करें तो होल्डिंग को यहाँ पर इंक्रीज किया गया है। नो डाउट कि एक अच्छा साइन नहीं बोल सकते। अदर्स की बात करें तो अदर्स की होल्डिंग जो कि तीन क्वार्टर से बिल्कुल स्टेबल है। एंड अगर बात करें फॉरेन इन्वेस्टर्स की तो होल्डिंग को इंक्रीज किया गया है point zero one zero five percent के साथ। अब बात करते हैं इसकी ब्रेकिंग न्यूज की, जो कि हर किसी को वेट था एंड जिसका असर इसके ऊपर बेहतरीन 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 जबरदस्त वाला पड़ने वाला है, क्योंकि वो न्यूज ही ऐसी है एंड जिससे काफ़ी अच्छा खासा रेवेन्यू भी जनरेट होने वाला है। तो गाइस 5G technology हर किसी को, हर किसी के माइंड में ये है कि 5G कब लॉन्च होगा। तो guys 5G services to roll out in 4 metros selected cities in 2022। So guys यहाँ पर एक अनाउंसमेंट की गई है, आज ही ये अनाउंसमेंट हुई है मॉर्निंग में, दिसंबर 28 2021, सो जो कि 10 बजे के आसपास ये अनाउंसमेंट हुई है। तो फाइव द, uh, फोर्थ जनरेशन और 5G telecom services are set to be rolled out in selected city in India in 2022. The cities which are set to get the get the, uh, 5G telecom services in 2022 including Gurugram, Bangalore, Calcutta, Mumbai, Ch-, Chandigarh, Delhi, Jamnagar, Ahmedabad, Chennai, Hyderabad, Lucknow, Pune, Gandhinagar. Leading telecom services provider जो कि, जो कि Bharti Airtel, Reliance Jio, Vodafone Idea have established a five tri-, 5G trials sites in these city. These metros and big cities would be the first places for launch of 5G services in the country next year, the Department of Telecommunications said on Monday. So guys, यहाँ पर एक अनाउंसमेंट की गई है कि जल्द ही 5G services provide की जाएंगी इन सिटीज में जो ऊपर नाम मेंशन हुए हैं। सो गाइज, अगर बात करें इस न्यूज की तो हर जगह ये न्यूज फ्लैश है, काफी बड़ी ब्रेकिंग न्यूज है जिसका हर किसी को वेट था। 5G coming to India in 2022, these 13 cities to get it first. And uh, ये देखिए, 5G services to roll out in Delhi, Mumbai, Chennai, Calcutta और मोर सिटीज इन 2022। तो गाइज अब सीधा क्वेश्चन ये है कि इसका GTL infrastructure से लेना देना क्या है। तो गाइज ऑफ कोर्स काफी इवन हर किसी के माइंड में ये क्वेश्चन होगा यहाँ पर। तो उस क्वेश्चन का रिप्लाई ये है कि ये जो जीटीएल है ये सीधा सीधा टावर बनाती है, टेलीकॉम इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है। It means कि टावर बनाती है। टावर जो भी एग्जिस्टिंग जो टावर है उनको अपग्रेड करना जरूरी होगा 5G service provide करने के लिए। तो गाइज ऑफ कोर्स इसमें जो कि सीधा सीधा इसके ऊपर असर पड़ने वाला है, GTL infrastructure के ऊपर असर पड़ने वाला है। यहाँ पर काफी अच्छा खासा बिजनेस आने वाला है। अगर बात करें जो मैंने जो टेलीकॉम कंपनियों की बात की है, टाटा की बात हो, जियो की बात हो, या फिर वोडाफोन आइडिया की बात हो, एयरटेल की बात हो, सारे इसके कस्टमर हैं एंड जो सर्विस लेंगे वो जीटीएल इंफ्रा से भी लेंगे। तो गाइज ऑफ कोर्स यहाँ पर टेलीकॉम इक्विपमेंट कंपनी की बात की जा रही है जो कि टावर मेकिंग कंपनी है, टावर को अपग्रेड भी करती है एंड सीधा सीधा यहाँ पर एक अच्छा खासा रेवेन्यू जनरेट होने वाला है जीटीएल इंफ्रास्ट्रक्चर में। एंड जिसकी वजह से आज जो कि बिल्कुल भी कोई भी शेयर नहीं मिल रहा है, नो डाउट कि थोड़ा-थोड़ा जिसको न्यूज़ का पता नहीं है उस वहां पर सेलिंग भी की गई है, बट होल्ड करके रखें गाइज। ऑफ कोर्स एक बड़ा प्रॉफिट आपको मिल सकता है जीटीएल इंफ्रास्ट्रक्चर में, अदरवाइज मिस कर गए तो एक बहुत बड़ा धोखा आपके साथ होगा। So till then please take care, please like, comment, share and subscribe. Thank you, take care.